TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canadian सूबे ओंटेरियो में स्कूलों में कोरोना वायरस के फैलाव का इंकशाफ। पब्लिक फंडिंग स्कूल बोर्ड्स में दो सौ छियासी कोरोना वायरस के केसेस रिपोर्ट हुए। मुतअद्दिद तलबा को आइसोलेशन में रहने का हुक्म दे दिया गया। कनेडियन सूबे ओंटेरियो में वैक्सीनेशन पॉलिसी को मज़ीद सख्त कर दिया गया। बाईस सितंबर से अवामी मकामात पर वैक्सीनेशन का सबूत लाजमी करार। खिलाफ वर्जी की सूरत में जुर्माने आयद किए जाएंगे। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। मरीजों की मजमूई तादाद पंद्रह लाख पचपन हज़ार एक सौ इक्कीस तक जा पहुँची। हलाकतें सत्ताईस हज़ार दो सौ तिरसठ हो गईं। अफगानिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले पर चीन समेत आलमी बरादरी का तहकीकात का मुतालबा। ब्रीफिंग के दौरान एंटोनी ब्लिंकन को शदीद तनकीद का सामना। अमरीकी हुकाम का कहना है कि अफगानिस्तान में अलकायदा दो साल के अंदर ख़तरा बन सकती है। अफगान वज़ीर ख़ारजा का कहना है कि पाकिस्तान समेत इमदाद देने वाले ममालिक के मशकूर हैं। अफगानिस्तान के साबिक वज़ीर ख़ारजा के घर से गैर मुल्की शराब की बोतलों का ज़ख़ीरा बरामद। चीन और यूरोपीय यूनियन का अफगानिस्तान के लिए इमदाद का ऐलान। दुनिया भर में कोरोना केसेस बाईस करोड़ छियासठ लाख से तजावुज़ कर गए। मूजी वायरस से अमवात छियालीस लाख तिरसठ हज़ार एक सौ सत्तानवे हो गई। बीस करोड़ तैंतीस लाख से ज़ायद मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली, ना स्टिकी, ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
Welcome back. Canada में नए इलेक्शन के लिए जारी इंतखाबी मुहिम ख़त्म होने में चंद रोज़ बाकी हैं। जायज़े के मुताबिक लिबरल और कंजर्वेटिव पार्टी में सख्त मुकाबले का इम्कान है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में नए इलेक्शन के लिए जारी इंतखाबी मुहिम ख़त्म होने में चंद रोज़ बाकी हैं। जायजे के मुताबिक लिबरल और कंजर्वेटिव पार्टी में सख्त मुकाबले का इम्कान है, जबकि एनडीपी तीसरे नंबर पर विराजमान है। कहा जा रहा है कि कंजर्वेटिव को लिबरल पार्टी पर सबकत हासिल होने का इम्कान है। ताहाल दोनों पार्टियों के सपोर्टर्स बराबर बराबर नजर आ रहे हैं। वाज़ेह अक्सरियत और बरतरी का पता इलेक्शन वाले दिन ही चल पाएगा। लिबरल लीडर जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि पीर के रोज़ उनकी अहलिया के लिए जिनसी इस्तिलाह इस्तेमाल करने वाले मुजाहिरीन ने रेड लाइन उबूर की, जिस पर उन्हें जवाब देने पर मजबूर होना पड़ा।
इंतखाबी मैदान में सियासी जमातों और उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला सख्त है। एडवांस वोटिंग की तारीख भी अपने इख्तिताम को पहुँच चुकी है। इलेक्शन मुहिम के दौरान कंजर्वेटिव पार्टी के एक उम्मीदवार की जानिब से मुसलमानों के ख़िलाफ़ एक ट्वीट सामने आने के बाद पार्टी ने अपने उम्मीदवार को पार्टी से खारिज कर दिया है। एक नया सर्वे जस्टिन ट्रूडो के लिबरल्स और एरिन ओटूल के कंजर्वेटिव के दरमियान शदीद मुकाबले की कैफियत को ज़ाहिर करता है, जबकि इंतखाबात में अब एक हफ्ते से भी कम वक्त बाकी है। लेजर की जानिब से कैनेडियन प्रेस के तआवुन से किए गए सर्वे से ज़ाहिर होता है कि दोनों जमातों को बत्तीस फ़ीसद फ़ैसला कुन वोटर्स की हिमायत हासिल है, जबकि एन डी पी बीस फ़ीसद के साथ तीसरे नंबर पर है। दूसरी जानिब अपनी एक तकरीर में पीपल्स पार्टी ऑफ कनाडा के सरबराह मैक्सिम बर्नियर ने कनाडा की कंजर्वेटिव पार्टी और उसके रहनुमा एरिन ओटूल पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जैसा प्लेटफॉर्म रखते हैं। उनका कहना था कि कंजर्वेटिव पार्टी की क़यादत हकीकत में कदामत पसंदों की नुमाइंदगी नहीं करती।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में स्कूलों में कोरोना वायरस के फैलाव का इंकशाफ हुआ है, जबकि मुतअद्दिद तलबा को आइसोलेशन में रहने का हुक्म दिया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में स्कूलों में कोरोना वायरस के फैलाव का इंकशाफ हुआ है, जबकि मुतअद्दिद तलबा को आइसोलेशन में रहने का हुक्म दिया गया है। सूबे के पब्लिक फंडेड स्कूल बोर्ड्स ने मंगल के रोज़ कोविड नाइन्टीन के दो सौ छियासी एक्टिव केस रिपोर्ट किए, जो पिछले दिन के मुकाबले में तकरीबन सौ ज़्यादा हैं। दर्जनों तलबा को अब घर में खुद को अलग थलग रखने का हुक्म दिया गया है। टोरंटो हेल्थ डिपार्टमेंट के ज़राए के मुताबिक Fraser Mister Early Learning Centre, Thorncliffe French Catholic School और वेस्ट हिल कॉलेजेट में कोरोना वायरस पाया गया है। हुक्काम के मुताबिक इस बात की जांच पड़ताल की जा रही है कि इन स्कूलों में कोरोना वायरस आखिर पहुंचा कैसे। ताहम हुक्काम ने इस बारे में कुछ नहीं बताया कि स्कूलों में कुल कितने तालिब इल्मों में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है। ग्रेटर टोरंटो और हैमिल्टन एरिया में स्कूल बोर्ड्स ने कोविड नाइन्टीन के एक सौ नौ फ़आल केस रिपोर्ट किए, जो एक दिन पहले चौहत्तर थे। टोरंटो डिस्ट्रिक्ट स्कूल बोर्ड ने 25 केसेस रिपोर्ट किए, जो 24 मुख्तलिफ स्कूलों में पाए गए। जी टी एच ए में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा केसेस पील में थे। सूबे के दीगर स्कूल बोर्ड स्कूलों में इन्फेक्शन के फैलाव को रोकने के लिए क्लासों को बर्खास्त करने पर गौर कर रहे हैं। दूसरी जानिब टोरंटो जनरल अस्पताल के बाहर सैकड़ों मुजाहिरीन जमा हो गए, जो वैक्सीनेशन और कोरोना इकदामात के ख़िलाफ़ नारे लगा रहे थे। मुजाहिरीन का कहना था कि वो ज़बरदस्ती वैक्सीन लगवाने, कोरोना इकदामात पर ज़बरदस्ती अमल दरामद करने के ख़िलाफ़ हैं और इसके ख़िलाफ़ मुजाहरा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत को ये हक़ हासिल नहीं है कि लोगों को ज़बरदस्ती वैक्सीन लगवाने और कोरोना इकदामात पर अमल करवाने पर मजबूर करे। मुजाहिरीन ने सख्त कवानीन को शहरी आज़ादियों के ख़िलाफ़ और इजहार राय में रुकावट करार दिया।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में 22 सितंबर से रेस्टोरेंट्स और बार में इंडोर खाना, जिम, फिल्म थिएटर, खेलों के मुकाम या कॉन्सर्ट में दाखिल होना और एक बड़ी मीटिंग और इवेंट की जगह पर दाखिल होने के लिए वैक्सीनेशन का सबूत लाजमी फराहम करना होगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में हुकूमत की जानिब से वैक्सीनेशन के लिए नए कवायद नाफिज किए गए हैं। ऑन्टेरियो ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के कुछ गैर ज़रूरी बिजनेसेस और जगहों में दाखिल होने के लिए वैक्सीनेशन के लाजमी होने से एक हफ्ता कबल कारोबारी इदारों के लिए मज़ीद कवायद ज़वाबित जारी किए हैं। बाईस सितंबर से रेस्तरां और बार में इंडोर खाना, जिम, फिल्म थिएटर, खेलों के मकाम या कॉन्सर्ट में दाखिल होना और एक बड़ी मीटिंग और इवेंट की जगह पर दाखिल होने के लिए वैक्सीनेशन का सबूत लाजमी फराहम करना होगी। अफराद या कारोबारी इदारों की जानिब से अदम तामील के नतीजे में ऑन्टेरियो री ओपनिंग एक्ट के तहत जुर्माने हो सकते हैं। रिटेल ख़रीदारी करने के लिए सारफीन को भी मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने के सबूत की ज़रूरत नहीं होगी। अगरचा इंडोर स्पोर्ट तमाशाइयों को वैक्सीनेशन का सबूत फराहम करने की ज़रूरत है, लेकिन मुनज़्ज़म खेल में हिस्सा लेने वाले खिलाड़ियों के लिए सबूत फराहम करने की ज़रूरत नहीं होगी। ऑन्टेरियो के रिहायशियों को बाईस अक्टूबर तक मुकम्मल सर्टिफिकेट दस्तयाब होने तक सरकारी वेबसाइट से अपनी वैक्सीनेशन की दूसरी खुराक की रसीद या तो प्रिंट या डाउनलोड करने की ज़रूरत होगी। वो इंडिजेंस हेल्थ प्रोवाइडर के दस्तखत शुदा रसीद या किसी दूसरे इदारे की रसीद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नए कवानीन बारह साल से कम उम्र के बच्चों पर असरअंदाज नहीं होंगे जो अभी तक वैक्सीन के अहल नहीं हैं। वैक्सीन के तहत लाजमी कारोबार में दाखिल होने के लिए लोगों को अपनी वैक्सीनेशन का सबूत फराहम करना होगा और दरवाजे पर अपनी शनाख्त फराहम करना ज़रूरी होगा। मुलाजमीन से कहा जा रहा है कि वैक्सीनेशन रसीद पर दर्ज नाम और तारीख़ पैदाइश को शनाख्ती कार्ड की मालूमात के ऐन मुताबिक होना चाहिए। रसीद वैक्सीन की दूसरी खुराक के लिए होनी चाहिए और मुलाजमीन को इस बात की तस्दीक करना होगी कि वैक्सीन लगवाने की तारीख़ कम अज़ कम चौदह दिन पहले की है।
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबेक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख निन्यानवे हज़ार अट्ठावन है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद पंद्रह लाख पचपन हज़ार एक सौ इक्कीस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें सत्ताईस हज़ार दो सौ तिरसठ हो गईं। मुल्क भर में चौदह लाख पचासी हज़ार पाँच सौ छब्बीस मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख पचहत्तर हज़ार सात सौ छियानवे तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार छः सौ चौबीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं।
सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख निन्यानवे हज़ार अट्ठावन है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार तीन सौ बारह तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है, जहाँ दो लाख बहत्तर हज़ार दो सौ ग्यारह अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार चार सौ इकहत्तर अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ उन्नीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार आठ सौ छियासठ है।
अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि वो नहीं जानते कि अफ़गानिस्तान में ड्रोन हमले में इमदादी कारकुन की हलाकत हुई या दहशतगर्द की। उनके इस एतराफ़ पर चीन समेत आलमी बरादरी ने अमरीका से उनतीस अगस्त के ड्रोन हमले की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटोनी ब्लिंकन ने कहा है कि वो नहीं जानते कि अफ़गानिस्तान में ड्रोन हमले में इमदादी कारकुन की हलाकत हुई या दहशतगर्द की। उनके इस एतराफ़ पर चीन समेत आलमी बरादरी ने अमरीका से उनतीस अगस्त के ड्रोन हमले की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का सेनेट की उमूर ख़ारजा कमेटी के सामने बड़ा एतराफ़। एंटोनी ब्लिंकन ने ब्रीफिंग देते हुए एक सवाल के जवाब में कहा कि वो नहीं जानते कि ड्रोन हमले में दहशतगर्द की हलाकत हुई या इमदादी कारकुन की, ताहम ड्रोन हमले में हलाकतों के मामले का जायज़ा ले रहे हैं। ब्रीफिंग के दौरान एंटोनी ब्लिंकन को शदीद तनकीद का सामना करना पड़ा। अमरीकी सेनेट की उमूर ख़ारजा कमेटी के सरबराह ने कहा कि बाइडन इंतज़ामिया अफ़गानिस्तान में पायदार सियासी इंतज़ाम करने में नाकाम रही। अमरीकी और आलमी मीडिया ने काबुल ड्रोन हमले में दस शहरियों की हलाकत रिपोर्ट की थी। अमरीका ने उनतीस अगस्त के काबुल ड्रोन हमले में दाइश का हमला आवर मारने का दावा किया था। अफ़गानिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमले में बेगुनाह शहरियों की मुबैना हलाकत के मामले पर चीन समेत आलमी बरादरी ने अमरीका से तहकीकात का मुतालबा किया है। चीन की वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि अमरीका के ड्रोन हमले में शहरी हलाकतों की तहकीकात होनी चाहिए। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारजा चाओ लिजियान का मज़ीद कहना था कि हालिया दिनों अमरीकी फ़ौज के हाथों अफ़गान शहरियों की हलाकतें रिपोर्ट की गईं, इसकी मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए ताकि अफ़गान अवाम और आलमी बरादरी को ज़िम्मेदाराना जवाब दिया जा सके। अमरीकी इंटेलिजेंस हुक्काम ने कहा है कि अफ़गानिस्तान में अलकायदा एक से दो साल के अंदर अमरीका के लिए ख़तरा बन सकती है। अमरीका के इंटेलिजेंस हुक्काम का कहना है कि अफ़गानिस्तान में अलकायदा की वापसी की इब्तदाई अलामात देखी जा सकती हैं। लेफ्टिनेंट जनरल स्कॉट पेरियर का कहना था कि अलकायदा एक से दो साल में इतनी सलाहियत पैदा कर सकती है कि अमरीका को धमकी दे सके। अलकायदा की वापसी के इब्तदाई दिन पर नज़र रखेंगे। Deputy director C I A David Cohen ने भी खदशा ज़ाहिर किया है कि अलकायदा जल्द अमरीका पर हमला कर सकती है।
अफ़गानिस्तान के उबूरी वज़ीर ख़ारजा मौलवी अमीर ख़ान मुत्तकी का कहना है कि पाकिस्तान, कतर समेत जिन ममालिक ने इमदाद दी उनके मशकूर हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफ़गानिस्तान के अबूरी वज़ीर ख़ारजा मौलवी आमिर खान मुत्तकी का कहना है कि पाकिस्तान, कतर समेत जिन ममालिक ने इमदाद दी उनके मशकूर हैं। काबुल में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अफगान अबूरी ख़ारजा का कहना था कि हमें कतर, पाकिस्तान और उज़्बेकिस्तान से इमदाद मिली है। हम उन तमाम ममालिक का शुक्रिया अदा करते हैं। चंद ममालिक ने इमदाद को अपने मुतालबात से मशरूत कर दिया है। हम तमाम ममालिक से अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन किसी मुल्क के दबाव में नहीं आएंगे। अपनी बात को जारी रखते हुए उनका कहना था कि वज़ारत ख़ारजा के साबिक अहलकार अपना काम जारी रखें। हमारे सिफारत खानों में मौजूद अहलकार अब भी अफ़गानिस्तान के नुमाइंदे हैं। साबिक हुकूमत के किए गए मुआहिदे कौमी मफाद में हुए तो वो जारी रहेंगे। ये मुआहिदे हमारे नज़रियात और मज़हब से मुतसादिम नहीं होने चाहिए।
भारत में कोरोना वायरस से चार लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ तैंतीस लाख सोलह हज़ार सात सौ पचपन मरीज़ सामने आ चुके हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया का कोई ख़ित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं। इसके मरीज़ों और इसके बाइस अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद बाईस करोड़ छियासठ लाख उन्नासी हज़ार सात सौ नौ तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात छियालीस लाख तिरसठ हज़ार एक सौ सत्तानवे हो गई। बीस करोड़ तैंतीस लाख चौरासी हज़ार एक सौ बानवे कोरोना मरीज़ सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक छः लाख बयासी हज़ार तीन सौ इकतालीस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ बाईस लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ पाँच हो चुकी है। एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ तैंतीस लाख सोलह हज़ार सात सौ पचपन मरीज़ सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील तीसरे नंबर पर है, ताहम यह अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से पाँच लाख सतासी हज़ार आठ सौ सैंतालीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीज़ों की तादाद दो करोड़ दस लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ तीस हो गई। बरतानिया में कोरोना वायरस के बाइस अमवात की तादाद एक लाख चौंतीस हज़ार चार सौ छियालीस हो गई, जबकि केसेस की तादाद बहत्तर लाख बयासी हज़ार आठ सौ दस हो चुकी है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात एक लाख चौरानवे हज़ार दो सौ उनचास हो गई। इसके मरीज़ों की तादाद इकहत्तर लाख छिहत्तर हज़ार पिचासी हो चुकी है। फ्रांस में कोरोना वायरस की वबा से मजमूई अमवात एक लाख पंद्रह हज़ार छः सौ सत्तानवे हो चुकी हैं, जहां इसके अब तक कुल केसेस उनहत्तर लाख सत्रह हज़ार चार सौ साठ रिपोर्ट हुए हैं।
तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात साठ हज़ार तीन सौ तिरानवे तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस सड़सठ लाख दस हज़ार छः सौ छियासठ हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख पंद्रह हज़ार एक सौ सड़सठ हो गई, जबकि इसके कुल केसेस तिरपन लाख चालीस हज़ार छः सौ छप्पन हो गए। अर्जेंटीना में कोरोना वायरस की वबा से अमवात एक लाख तेरह हज़ार आठ सौ सोलह हो गई, जबकि अब तक इसके बावन लाख उनतीस हज़ार आठ सौ अड़तालीस मुसद्दिका मुतासरीन सामने आए हैं। कोलंबिया इस फहरिस्त में दसवें नंबर पर पहुंच गया, जहां कोरोना वायरस से एक लाख पच्चीस हज़ार सात सौ तेरह ज़िंदगियों के चिराग गुल हो गए, जबकि अब तक इस मूजी वबा के उनचास लाख बत्तीस हज़ार नौ सौ अट्ठानवे केसेस रिपोर्ट हुए हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में इक्यानवे नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार छः सौ तैंतीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख छियालीस हज़ार एक सौ तिरसठ तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.